नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। और आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं स्पेसिफिक एक ऐसे टूल के बारे में। एक चीज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहता हूं कि जब भी हम लोग चाहे सीसीटीवी का काम हो, आईपी सेगमेंट का काम हो या फिर नेटवर्किंग का काम हो, अगर आपके पास में टूल अच्छे नहीं है तो उस वजह से आपका जो काम है वो इतना फिनिशिंग के साथ में नजर नहीं आएगा। इसमें तीन चार चीजें हो सकती है, फिनिशिंग भी नहीं मिलेगी, आपका टाइम भी कंज्यूम ज्यादा होगा और आप अच्छा रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे कहीं ना कहीं। इसके लिए हर एक इंजीनियर के पास में स्मार्ट टूल होने बहुत जरूरी है। आपके जितने भी टूल है, आपका जो टूल बैग है वो एकदम परफेक्शन के साथ में होना चाहिए और जितने भी लेटेस्ट टूल हो वो आपको खरीद के रखने चाहिए। यही आपकी एसेट होती है एक इंजीनियर के लिए, एक कंपनी के लिए। उसके जो टूल है वो बहुत बड़ी एसेट होते हैं उसके काम को निखारने के लिए। अगर आपने मेरा टूल बैग वाला एक वीडियो नहीं देखा हो तो मैं आई बटन में दे रहा हूं, जाकर जरूर देखिएगा कि एक टूल बैग में आपके पास में कितनी सारी चीजें होनी चाहिए। और आज का जो वीडियो है वो स्पेशली Wire Tracker के बारे में। जी हाँ, ये है हमारे पास में स्मार्ट Wire Tracker. तो किस तरह से काम करता है, कितना काम आपका आसान कर देगा, कहां पर मिलेगा, कितने में मिलेगा, हर एक चीज के बारे में बताऊंगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाके सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल के ऊपर इसी तरह के काफी सारे इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोगों के लिए आते रहते हैं और आते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। सो दोस्तों, ये है हमारे पास में स्मार्ट Wire Tracker का बॉक्स, टोकर ब्रांड का आता है और ये आपको मिलेगा W W dot Mera gadget dot com पर। हम इसको सीधा अनबॉक्स करते हैं। सो दोस्तों, ये है हमारे पास में एक बेहतरीन सा पाउच और इस पाउच के अंदर से निकलने वाला है कुछ Wire Tracker के जैसा। सो हम लोग निकालते हैं एक एक करके डिवाइसेस की क्या आता है हमारे पास में। सो पाउच की अगर मैं क्वालिटी की बात करूं तो काफी अच्छा पाउच है और अगर हम इसको बैग में रखते हैं तो हमारे जो डिवाइसेस हैं वो काफी सेफ रहेंगे। तो मैं ऑलवेज आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आपके पास में जब भी इस तरह की कोई डिवाइसेस हो जो इलेक्ट्रॉनिक हो तो उसको आप जैसे मल्टीमीटर हो गया, ये Wire Tracker हो गया, तो वो सब कुछ स्पेशल पाउच में रखें ताकि उसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो अच्छी रहे, अच्छे दिखे, खराब ना हो जल्दी से। सो, एक ये चीज हमें अच्छी मिल रही है कि यहाँ पे स्पेसिफिक इसके लिए हमारे पास में पाउच है। अब यहाँ पर हमारे पास में है कुछ इतने तरह के डिवाइसेस, हम एक एक को ओपन करते हैं। सो, एक ये है हमारे पास में आर एक्स टी एक्स बोल सकते हैं, समथिंग कुछ आर एक्स टी एक्स जैसा ही दिखता है। ये इसका सेकेंड वन, एक एक को हम अच्छे से देखेंगे। यहां पर है हमारे पास में कुछ वायर्स, क्या काम आएंगे वो भी मैं आपको बताता हूं, और दो बैटरीज हैं। अब यहां पर हम लोग पहले बैटरी इंसर्ट कर लेते हैं डिवाइस के अंदर।
सो टूल हमारे पास में यहाँ पर तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कि एक्चुअली इसमें क्या-क्या है। सो दोस्तों ये है एक तरह का स्मार्ट Wire Tracker. अगर आपके पास में कैट सिक्स, कैट फाइव या फिर आपके पास में आ, केबल होता है इंटरकॉम का और उसको ट्रैक करना हो तो आप इसके थ्रू इजीली ट्रैक कर सकते हैं। इसके अंदर दो तरह के फीचर है, जैसे कि एक हम लोग लोग lan tester तो रखते ही है कि जो lan tester होता है हमारे पास में, जिसमें हमको केबल लगा के रखना पड़ता है, दोनों तरफ में RJ45 आपका बना हुआ होना चाहिए। लेकिन इसका स्पेसिफिक काम यह है कि आप चाहे एक तरफ एक तरफ ही आपको बनाना है और दूसरी तरफ से आप इसको स्कैन कर सकते हैं। बहुत सारे केबल का आपके पास में झुंड बना हुआ है और उसमें से मैं अगर आपको ये बोलूं कि सबके RJ45 connector बनाओ तो आपके लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द होगा। लेकिन इस Wire Tracker की मदद से आपको सभी पे RJ45 connectors नहीं बनाने हैं। यहां पर आप सिर्फ इसको स्कैन कर सकते हैं। किस तरह से, मैं आप पहले इसका फंक्शंस देख लेते हैं। देखिए ये POE 100 metre पे काम करेगा, मतलब कि अगर आपके वायर का जो डिस्टेंस है वो अप टू 100 मीटर है तो ये काम करेगा। ऐसा नहीं है कि आपने वहां पर डिस्टेंस रखा है 300 मीटर, 500 मीटर, तो वहां पर इसके अंदर इतनी एक्यूरेसी देखने के लिए नहीं मिलेगी। ये Wire Tracker है, यहाँ पर ये टोटल 8 कोर लिखे हुए हैं, आठों कोर में 8 लाइट है। इसके बाद में जी है, वेरीफाइव की लाइट दी हुई है। अगर फंक्शन की बटन बताओ, यहाँ पे ये फंक्शन की बटन है, स्कैन ऑफ एंड टेस्ट। अगर आप डायरेक्टली दोनों, अगर समझ लो कि ये वाला केबल है आपके पास में और अगर आप ये इधर लगा के रखते हैं कुछ इस तरह से, आपने यहाँ पर लगा के रखा और इसमें यहाँ पर नीचे लगाने का है, सो मैंने इसको यहाँ पर लगा दिया। सो ये वाला जो मोड है ये जाएगा आपका टेस्ट के अंदर। लेकिन अगर मैं यहाँ पर नहीं लगाना चाहूं इसको, फॉर एग्जांपल कि एक तरफ मैंने लगाया और दूसरी तरफ जस्ट आपको स्कैन करना चाहते हैं तो आपको इसको डायरेक्टली इस तरह से ये जो नॉक है यहाँ पर रखकर आप इसको स्कैन कर सकते हैं। सो स्कैन एंड ऑफ, इतनी ही चीजें हैं, बहुत ज्यादा इसमें चीजें नहीं है। अगर हम इस डिवाइस की बात करते हैं, अब हम इस डिवाइस की बात करते हैं तो इस डिवाइस में कितने हैं। यहाँ पर आपके पास में एक ये लाइट के लिए है, अगर आप कहीं अंधेरे में काम कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर छोटी सी एक लाइट मिल जाती है ताकि आप इजीली काम कर पाए। एक यहाँ पर रोलर बटन है, एक्चुअली ये बटन इसका जो साउंड है जब वायर ट्रैक होता है तो उसके साउंड के थ्रू आपको पता चलता है किस तरह के रिजल्ट आपको देखेंगे, देखने के लिए मिलेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा। और तीसरी चीज यहाँ पर आपका 3.5 mm जैक है ऑडियो के लिए, यहाँ पर आप ईयरफोन लगा सकते हैं। अब ये क्यों लगाना है, कई जगह पर आप जब साइट पे काम करते हैं वहां पर नॉइज बहुत ज्यादा होती है तो आपको ट्रैक करने में या फिर सुनने में इसके कंफर्मेशन के लिए आपको वक्त लग सकता है। यहाँ पर आप कोई भी 3.5 mm जैक वाला ईयरफोन लगा सकते हैं और आपके कान में लगाकर जो डिटेक्शन है उसको आराम से सुन सकते हैं। इसके अलावा इसमें और कुछ नहीं है। पीछे की साइड में हमारे पास में यहाँ पर स्पीकर देखने के लिए मिलता है। चलिए अब हम लोग यहाँ पर नॉर्मल सा टेस्ट करके देख लेते हैं।
अगर मैं रेगुलर टेस्ट की बात करूं तो यहां पर मैंने इसको लगा दिया, टेस्ट करते हैं। ये देखिए आपके जितने भी कोर यहां पर चालू होंगे तो यहां पर आपको ग्रीन कलर की लाइट बता देगी। अगर इसमें से कोई कोर बंद होगा तो वहां पर लाइट जलेगी ही नहीं। और अगर ये ऑटो को रोके होते तो वेरीफाई की जो लाइट है वो यहाँ पर ब्लिंक होना शुरू हो जाती है, मतलब कि आपका ये जो केबल है वो एकदम एक्यूरेट है। यहाँ पर दोनों तरफ की पार्टी, मतलब आपने कहीं किसी लड़के को दिया हुआ है दूसरी साइड में और आप यहाँ पर खड़े हैं तो दोनों को पता चलता है कि ये आपका केबल है वो ओके है या नहीं है। अगर आप इसकी स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं, आपके पास में बहुत सारा काम है, तो ये फंक्शन की बटन से आप इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। जैसे ये काफी स्लो है, ये देखिए एकदम फास्ट हो गया और ये हो गया आपका मीडियम। तो इस तरह से आप इस फंक्शन की बटन का यूज कर सकते हैं। अब हम यहां पर प्रैक्टिकली बात करते हैं कि ये स्कैनिंग किस तरह से करता है, तो चलिए वो भी देख लेते हैं। पहले हम इसको बंद करते हैं। सो, अभी मैंने यहाँ पर केबल लगाया है और आप लोगों के लिए बता रहा हूँ, ये फिलहाल छोटा सा केबल है। एक बार हम लोग इसको थोड़ी सी लंबे केबल में भी एक बार लगा के मैं आपको दिखा दूंगा कि जैसे कि हमने यहाँ पर एक तरफ केबल लगाया और दूसरी तरफ हम इसको नहीं लगाना चाहते या फिर ये फिर RJ45 जो है वो बना हुआ नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस केबल पे जस्ट आपको इसको टच करना है और आपको ये रिंग का एक साउंड सुनाई देता है। अगर ये रिंग का साउंड आ रहा है मतलब ये वाला जो केबल है वो यही है, राइट। क्योंकि अगर आप एज्यूम करो, इमेजिन करो जस्ट कि आप ए लोकेशन पर हैं, वहां पर सिंगल केबल है या फिर दो केबल है, और बी लोकेशन यानी कि आपने 50 मीटर 100 मीटर दूर सर्वर पे है, वहां पर केबल्स का झुंड है, पूरा का पूरा मैशी हो रखा है, तो आप केबल कैसे टेस्ट करेंगे? इसके लिए ये one of the best tool है। तो आपको इस तरह से साउंड मिल जाएगी, जस्ट आपको टच करना है। अगर मैं इसको टच नहीं करूं तो इस तरह की साउंड मिलेगी। ये टच नहीं है, ये टच है, ये टच नहीं है, ये टच है। सो यहां से प्रूव होता है कि ये आराम से वायर को अच्छे से ट्रैक कर लेता है। अब यहां पर हमें दूसरा एक और केबल मिला है, that is the RJ11 cable, जो ज्यादातर आपके टेलीफोन लाइन के लिए यूज होता है। अगर इसमें दोनों तरफ बने हुए हैं तो भी आप इसके अंदर सेम वर्क कर पाएंगे। यहां पर एक दूसरा पोर्ट मिला हुआ है आपको, सो आप यहां पर लगा सकते हैं। लेकिन आप देखेंगे कि इस डिवाइस के अंदर आपको RJ11 का पोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता है, तो वहां पर ये स्कैनिंग वाला जो टूल है वो आपका काम करेगा। ओके, अगर कहीं पर आपका मान के चलिए कि ऐसा केबल है कि जहां पर आपका ये बना हुआ नहीं है, तो आप कैसे करेंगे? यानी कि दोनों तरफ से ये नहीं बने हुए, कोई दूसरा केबल है, आरजे कैट सिक्स भी नहीं है, कैट फाइव भी नहीं है, आपका टू पेयर वाला भी केबल नहीं है, कुछ थर्ड पार्टी केबल है या फिर इलेक्ट्रिक केबल है जहां पर आपके पास में सिर्फ केबल का छेड़ा है, तो आप यहां पर क्या कर सकते हैं कि आप इसको यहां पर कनेक्ट करिए। अब मैं आपको यहां पर दिखाता हूं कि किस तरह से ट्रैक होगा। सो दोस्तों, अभी हम लोगों ने यहाँ पर ले लिया है इलेक्ट्रिक का केबल और मैंने उसको कुछ इस तरह से कनेक्ट कर दिया है। अब देखते हैं कि क्या ये हमारा जो केबल है वो ट्रैक होता है या नहीं है। ये इसका दूसरा सिरा है। सो सो, यहाँ पर भी आवाज हमको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, रिंग की आवाज, लेकिन यहाँ पर जो रिंग की आवाज है वो थोड़ी सी डाउन है। अब ये कंप्लीटली डिपेंड करेगा इसके ऊपर का जो इंसुलेशन है वो कितना ठीक है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। But cat five, cat six, R J eleven का जो इंटरकॉम वाला जो हमारा केबल होता है जो हमें ज्यादातर यूज होता है उसके अंदर काफी अच्छे से ये डिवाइस वर्क कर जाता है। अब हम इसको एक बार प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि किस तरह से और लॉन्ग डिस्टेंस के अंदर काम कर रहा है, तो चलिए वो देखते हैं। सो, दोस्तों यहाँ पर हम लोग हैं ये प्रैक्टिकल साइट पर और मुझे फिलहाल इस केबल के बारे में पता करना है कि ये जो केबल है वो सर्वर रूम में कौन सा होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि ये वाली जो डिवाइस है हम इसको लगा देते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह से। ओके, अब यहाँ पर मैं कर देता हूँ स्कैनिंग मोड ऑन। अब ये जो दो चीजें 3 और 6 नंबर बता रहा है, मतलब कहीं ना कहीं ये हमारी कोई स्विच के अंदर लगा हुआ है, लेकिन हमें नहीं पता कि इतने सारे केबल लगे होंगे तो वो कौन सा लगा होगा। सो हमने इसको स्कैनिंग मोड पे डाल दिया। यहां पर आप चाहे तो इसको ऐसे ही रख लो या फिर किसी बंदे को खड़ा कर लो ताकि वो आपको बता पाए कि क्या है क्या नहीं है। वापस से उसको एक बार रीटेस्टिंग करने के लिए आ, लेन के ऊपर डायरेक्टली दोनों का दोनों। लेकिन फिलहाल तो हम लोग चलते हैं ऊपर जहां पर हमारा स्विच रखा हुआ है वहां पर एक बार चेक कर लेते हैं। सो, अभी हम लोग हैं यहाँ पर सर्वर रूम के अंदर और यहाँ पर हमारे पास में ये है पीओई स्विच। अब मुझे ये पता करना है कि वो जो नीचे वाला केबल था वो इसमें से कौन सा है। सो, हम लोग क्या करेंगे, किसको करेंगे हम लोग यहाँ से टेस्ट, नहीं है, ये भी नहीं है। देखिए यहाँ पर जैसे ही मैंने लगाया तो पावर की ये देखिए, और जो साउंड सुनिए आप, मतलब यही वो केबल है जहां पर हम लोगों ने नीचे हमारी जो सेकेंड डिवाइस है उसको लगाया है। इस तरह से आप चाहे अभी फिलहाल तो हमारे यहाँ पर जो आपको दिखाने के लिए 8 या 10 केबल ही है, लेकिन अगर आपके पास में 40, 50, 100 केबल हो तो उसमें हर केबल को ढूंढना काफी आसान हो जाता है। सो दोस्तों ये जो ट्रैकर है वो काफी काम का है हमारे जैसे लोगों के लिए जो फील्ड पर काम करते हैं, उनके काम को काफी इजी बना देता है और काफी स्मार्ट भी बना देता है। सो, मुझे तो लगता है कि ये आपके टूल बैग का एक हिस्सा जरूर होना चाहिए। अगर आप इस स्मार्ट Wire Tracker को खरीदना चाहते हैं तो w w w dot Mera gadget dot com पर जाकर खरीद सकते हैं। ये करीबन आपको 2200 रुपए के आसपास मेरा गैजेट डॉट कॉम पर मिल जाएगा। इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो को देखने के लिए आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप लोगों का जो प्यार है, सपोर्ट है, वो जो मुझे जिस तरह से मिल रहा है हमारे इस चैनल के ऊपर, उसके लिए आप लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर कुछ नई टाइप की टेक्नोलॉजी, नए गैजेट्स और नई टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।